बहुत समय विता 162-63 वर्षों के बाद ये बिल लाने का सहस कोई कर सका तो वो कोई देश भक्ती ही है और वो देश भक्ती ही है जो इस बिल को लाने का प्रयाज कर पाए इसके लिए जीजीविशा की आवश्यक्ता होती है जो जीजीविशा हर किसी व्यक्ती में नहीं होती और जिसमें होती है वह अपने देश के लिए समर्पित होता है मान नियत दिप्ष महोदा जी ये जो तीन बिल हमारे देश के नाम को बदल करके इंडिया कहने के पश्चात इंडियन कर दिया और इंडियन कह करके उसको पीनल कोड करके नाम दे दिया सिर्फ दिखावा था जो बता दिया ये हमारा है लेकिन हमारा नहीं हमारा ही तुम्हारे लिए है हम अभी भी मालिक हैं और तुम भी तुम अभी भी गुलाम हो यह मानसिक्ता लेकर के यह बिल हमें दे दिये गए थे लेकिन सुतंतरता का मान रखने वाले लोग जो सत्ता पर बैठे वो कभी रखी नहीं पाए हमें उन्होंन लेकिन सत्ताधीस उस समय के लोग जो 65 वर्षों तक शासन किये उन लोगों के अंदर वो जीजीविशा का अभाव था उनके अंदर देश के प्रती निश्ठा का अभाव था जिसके कारण आज हम इस ब्रिटिस कानून को बदलने के लिए आए हैं लेकिन इतने वर्षों तक जिनों ने झेला है उसकी हमें कलपना भी नहीं है हम ये कह रहे थे हम भारत वर्ष में स्वतंत्र भारत में स्वास ले रहे हैं लेकिन हम स्वतंत्र भारत के कानून के अंतरगत नहीं है ये हमें आभास हो रहा था ये हमें झेलना पड़ रहा था इतने वर्षों की गुलाम और तत्कालिन जो सरकारे थी वो नहीं कर पाएं क्या कारण था कि इतना समय लग गया यही मुझे लगता है कि हम गुलामी की मानसिक्ता से हट करके हम आगे बढ़े हैं अब हम अपने शुद्ध भारती अपने देश के प्रती सम्मान अपने देश की आत्मा को छू करके जो अ न्याय होगा तभी हम इसमें न्याय पाएंगे भारती न्याय सहिता दो हजार तेईस भारती नांगरिक सुरक्षा सहिता दो हजार तेईस भारती साक्षद नियम दो हजार तेईस महोदय अब इसमें जब भारती ये लगा है तो दंड भी प्रारंब में नहीं है उन्होंने तो हमें सिर्फ दंड देने के लिए प्रारंब किया था कि इनको दंड सहिता बनाओ और सबसे पहले इने अपरादी गोशित करो क्योंकि CRPC जब आया पहले 1898 में था और उसके बाद इन्हीं लोगों की सरकारों में 1903 में बना 25 बर्षों के बाद 25 स 30 से 30 बर्षों के बाद जब ये कुछ कानून बना पाए तो इन्होंने हमें दिया CRPC उस CRPC के अंतरगत महोदय मैं सिर्फ एक बात कहना चाहूंगी कि कितने सादू संतों ने अभी हमारे एक साथी संसर के साथी कहके गए हैं कि हमारे मुस्लिमों पे ये किया जाता मुस्लिमों पे ये किया जाता मैं कहना चाहती हूं कि क्यों भीड़ा हो रही है तुमारे तो उपर बहुत बड़े लोगों का हाथ था कह दिया जाता कि इनको जमानत दे दो क्रिमिनल होने के बाद भी उन्हें जमानत मिल जाती है मैं आज धन्यवाद करती हूँ प्रधान मंतरी मोदी जी का धन्यवाद करती हूँ अमिर्शाह जी का मैं कुछ कोड करना चाहती हूँ महोदय एक मिनिट में आपका उसमें आप ठोड़ा समझे समय दिजे में पहली वार इस बिल पे बोल रही हूं। मानी अमित्र शाहरजी ने कहा कि ब्रिटिश प्रशासन की रक्शा मजबूती का था रख्षा मजबूती पर था उनका उद्देश दंड का था न्यायका नहीं और यह सत्य है हमने मानि प्रधानमंत्री मोधी जी का भी एक इंटर्व्यू में उनका एक कथन सुना मोधी जी ने इंटर्व्यू में कहा कि जनता हमें जितना अधिकार देगी है जनता हमें जितनी शक्ति देगी हम उससे बढ़कर के काम करेंगे और आज जनता ने ये दिखा दिया है कि हम आपको शक्ति दे रहे हैं आप काम करिये तो ये जनता का साथ और जनता का विकास और सबका साथ होने के साथ ही आज ये दंड का नहीं आज ये न्याय का प्रावधान आया है हमारे बीच में और हम उस प्रावधान के अंतरगत चल रहे हैं महोदय बहुत अच्छा ये लग रहा है कि इतने वर्षों बाद ही सही बहुत सारे कश्टों को जहल करके बहुत लोग आगे आये हैं और जहां अपरादों के लिए कहा जाता ही अपरादी है तो अंग्रेजों का शासन ब्रिटिस का शासन के जो कश्ट जहले हैं उनके बारे में ये बात कहना चाहती हूँ कि महोदय ना संबन दिया जाता था जैसा सरकार चाहे बैसा सरकारें चलाती थी इन लोगों को करने वाला जितना अपरादी होता है करवाने वाला भी उससे बड़ा अपरादी होता है इसलिए महोदय जब इस प्रकार की बात आती थी तो एक 161 का जो नोटिस दिया जाता है वो भी नहीं दिया गया था कोई और की बात नहीं कर रही हूँ अपनी बात कहते हैं लेकिन ऐसा सादू सन्याजियों के साथ हुआ है और हम भी उसको जहले है 163 बंड का बयान होता है 163 बंड का नोटिस दिया जाता है तब आपको ले करके पूछताच की जाती है जिससे आपके परिवार, आपके शिष्ट आपके सेवक, आपके रिष्टेदारों को पता होता है आप कहां हो महोदय आपहरण किया गया तेरा तेरा दिन तक अंदर रखा गया और अंदर रखे क्या यातनाएं दी गई वो यातनाएं अकल पनी ये थी लोगों के लिए लेकिन उनको इस बिटिश शासन के नियमों को हमने जहला है और किसी और नहीं जहला मरा जी हमने जहला है और हमें जिलवाया गया है करने वाले लोग तंत्र के थे करवाने लोग, करवाने वाले लोग सत्ता के थे ये कॉंग्रेसी पूछते हैं कि आज मोदी सरकार ने क्या किया में बताती हूँ महोदेए कोई भी तंतर कभी बदलता है जब हम जन्मानस की मन-सिक्ता को बदल देते हैं महोदेए जन्मानस को बदलने के लिए उसका विकास जरूरी है जन्मानस को जन्मानस को बदलने के लिए उनको रोटी और कपड़ा और रोटी कपड़ा के साथ शिक्षा और शिक्षा के साथ नयाई देना जरूरी है जब ये सब माननी प्रधान मंत्री मोधी जी ने दे दिया हर किसी बर्ग का विकास कर लिया उसके बाद जब नियाई की विवस्था आती है तब हम इसके अंतरगत आते हैं महोधा इतने वर्षों बाद लाने का 10 वर्स हमारे मानि प्रदान मंत्री मोधी जी के शासनकाल के 10 वर्स हुए हैं लेकिन ये चिंतन लंबा रहा ये चिंतन जी विशा का है इसलिए मेरी बात पूरी होने दीजे ने और भी मिबर है आपकी बात खतम किजिए नगा यो सुजाओ रहेगा वो सुजाओ पांच मिन न है तब लोगों को और इसका अलेक्ट्रोनिक उपयोग भी किया जा रहा है जिस जो हमारे मान इन हंवे सहाजी द्वारा बिल लाय गया है मैं उसके समर्थम की महा हूँ महादाय वन 60 बनक मैं जो इल्ट्रोनिक का उपयोग किया रहा है कि हम elektronik के द्वारा के द्वारा इमेल के द्वारे ये सब फिजेंगे तकनीक का उपयोग किया जा रहा है वं 64 का बयान जो जज के सामने होता है अकेले में होता है लेकिन उस पर दवाओ बना करके पूरा दलवाया जाता था जिससे अपरादी छूट जाते थे महोदाए अपने ही छूट अपना कानून है और अपना अनुशासन होगा तब इस देश में सही से विकास हो पाएगा जिसकी और हम चल पड़े हैं बस इतना ही कहेंगे कि कुछ नियम अंदर इसके लाने की आवश्यक्ता है कि जो अब किसी और को ना झेलना पड़े महोदाए जो प्रतारना है दी हम कहें नहीं सकते इसलिए इन में सिर्फ ये जो प्रावधान लाया गया है कि जो प्रतारना होंगी अब उनको भी दंड मिलेगा तो मैं चाहती हूँ कि अब देश में बदलाव आएगा नया भारते तो नय भारत की ठीक ठीक है मन्योर्ट एमा मालीनी जी अध्यक्षि